यह नमश्कार दोस्तों स्वागा थे आपका टीश्यू विजूडिक चैनल में तो आज हम कवर करेंगे पावर विए के सबसे इंपॉर्टन टॉपिक को जो कि यह वीजूल से रिलेटिट है पावर विजूल से दिखाया जाए पावर विजूल से इसके अलावा कुछ भी नहीं है माइरोसोफ ने बहुत सारी विजूल्स क्रिएट करके हमें दे रखे हैं पावर विए के अंदर लेकिन क्या हम जानते हैं कि रिपोर्ट में जो हम विजूल को यूज करें तो कब किसको यूज करना चाहिए यानि कि अगर कोई मैं डेटा पाई चार्ट में दिखा रहा हूं तो वो मैं बार चार्ट में भी दिखा सकता हूं लेकिन इन विजुल्स को create करने के पीछे कुछ तो मोटो होगा पाउर भी आईगा तो चुलिए आज इस टॉबिक में हरे एक विजुल को देखते हैं कि इसकी इंपोर्टेंस क्या है और कब किसको यूज करना चाहिए वीडियो एंट अब देखे हैं और अच्छी यूटू प्लीज लाइक और कमेट जरू करिए ज़ले स्टार्ट करते हैं हमने आज के इस टॉबिक को तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास एक टेबल है और इस पे कुछ कॉलम्स हैं और साथ में हमें देखे यहाँ पे दिये गई है वीजुलाइजेशन के टैब के अंदर अलग अलग तरीके के वीजुल जिसको हम अपनी रिपोर्ट में बनाने के लिए यूज करते हैं हम इसको सेलेक करके पहले रख देंगे और उसके बाद भी अपने डेटा को सेलेक कर सकते हैं अब दीखे यह टेबल यूज क्यों होता है यह यूज होता है टू डामेंशनल डेटा के लिए जब भी आप दो तरीके से डेटे को दिखाने चाते हैं तो आप इसका यूज करेंगे दो तरीके से यानिकि दो इंपुट अब देखे मान लीजिए मैं आप दिखाना चाहता हूं कि मेरे हर रीजन में कितनी सेल हुई है मैंने रीजन सेलेक करा और सेलेक करा सेल्स ठीक है और इसका मैं थोड़ा सा फॉर्मेटिंग से साइस बढ़ा देता हूँ तो कि आज हम फोर्मेटिंग वे ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे हम सिर्फ वीजुल पर ग्रेट करेंगे तो हम छोटी मोटी जो मैं पर चेंजिस लारए वग वह देखते हैं मैंने ये कर दिया तो इस्ट में सेल कितनी है तो reason wise sales यह आप sales wise reason कह सकते हैं तो आपको एक बारी में पता चल रहा है कि total sales हमारी इतनी है और हर एक reason wise इतनी है लेकिन माल लेजिए अगर आपको कोई तीसरा input भी इसके अंदर डालना हूँ जैसे कि मिरे पर यहाँ पर customer segment है तो अगर मुझे इसके अंदर यह input कराना है तो मैं इसको select करूँगा अब देखिए अब data आपका क्या है कि बहुत लंबा हो गया है चार बार east लिखा रहा है तीन बार north तीन बार south और मैं नीचे drag करूँ तो देखिए मिरे को और भी option दिख रहे हैं जब हम इस तरीकी की चीज़ अपनी report में दिखाते हैं तो कभी भी ऐसा ना हो कि वो screen से भाढ़ जाए तो देखिए इसलिए मैंने कहा था कि ये two dimensional data के लिए सही रहता है अगर हमें three dimensional data बनाना है तो उसके लिए हमारे पास एक visual है matrix ठीक है अब देखिए matrix पर click करने से पहले मैं आपको बता दूँ जब भी आप अपनी report में कोई भी visual create करेंगे तो आप उसी को copy paste करते रहे हैं जब भी आपको कोई और visual भी वहाँ पर रखना है फाइदा इससे यह होता है कि जिस तरीकी की formatting आपने पहले में करी है वही formatting आगे भी चलती रहेगी जैसे कि मैंने यहाँ पर yellow color और थोड़ा सा size बढ़ा करा था अब देखिए आपने select करना है इसको मैंने select कर दा और मैंने copy करा Ctrl C दबा के और Ctrl V करके paste कर दिया देखिए मेरा एक और यहाँ पर create हो गया है अब जो यह 3 dot आपको दिखाई दे रहे है तो आप यहाँ पर click करके इसे move करा सकते है यह देखिए मैंने इसे easily हाँ पर move करा दिया है और अब देखिए 3 dimensional data में मिरको इसको convert करना है तो मिरको सिर्फ इसे select करना है और मैं matrix पर click करूँगा तो यह table visual से matrix पर automatically convert होगा अब देखिए यह देखिए यह convert हो गया है और देखिए यह ज़्यादा बड़ा भी नहीं है और कितने अच्छी तरीक से हमें data दिखा रहा है मैं focus mode पर click करता हूँ तो यहाँ देखिए यहाँ यह एक एक बार west east south north लिखा है और एक एक बार हमारा customer segment उपर लिखा है और easily हमें पता चल रहा है कि किसमें कितनी sale हुई है किसमें कितनी नहीं हुई है इसलिए two dimensional data के लिए table use होता है और three dimensional data के लिए आपका matrix use होता है तो यह हमारा हो गया table versus matrix यह हम अलग लग पेज में अलग लग तरीके के visual देखते रहेंगे second में हम बात करेंगे map की और field map की तो मैं यहाँ पर इसका नाम देते हूँ सबसे पहले जिससे में पता चले map versus field map तो map के visual को use करने से पहले मैं आपको दो चीजे बता दूँ कि सबसे पहले map को use करने के लिए आपका internet on होना चाहिए अगर आपका internet off है तो वो fetch नहीं कर पाएगा map को पहली बात यह और दूसरी बात यह कि जब भी आप map use करेंगे तो आपका data उस तरीके का होना चाहिए क्योंकि numerical जैसे sale आपने डाल दी तो इससे map का कोई मतलब नहीं है map का मतलब है जब आप बात करेंगे geolocation की, latitude, longitude की, country के name की, state के name की, city के name की जिससे कि वो net से उस चीज को fetch कर पाएगा और आपको दिखा पाएगा अब सबसे पहले मैं map को यूश करता हूँ मैंने map क्लिक करा और map मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रहा है मैंने इसको थोड़ा सा बढ़ा करा अब मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे किस-किस state में sale हुई है तो देखिए मेरा यहाँ पर एक column है state तो देखिए मैं क्लिक करता हूँ state पर और sale पर तो इस state wise sale fetch करके हमें देदेगा data को तो देखिए कुछ इस तरीके से हमने data इसने दे दिया है और अगर हम इसको left right करना चाहते है तो हम इस पर click करके इदर दर कर सकते हैं और अगर हम यह से बड़ा करना है तो हम plus पर click करेंगे तो यह बड़ा हो जाएगा तो देखिए यह है एक normal map ठीक है अब normal map और field map जो होता है हमारा उसमें अंतर क्या होता है देखिए अगर आप इस map की बात करें त यहाँ पर आपको कुछ bubble type दिखेंगे कि किस area में हमारी sales हुई है और देखिए same इसी को copy paste करके अगर हम देखते हैं और अब मैं field map पे click करके देखता हूँ तो देखिए वो कुछ इस तरीके से हमें दिखाई देता है तो देखिए जो यह field map है आप field map के अगर आप बात करे दे रहे हैं तो आप format में जाके data clouds के अंदर यहाँ पर default color change कर सकते हैं मैं से कर देता हूँ इसको light yellow हो गया है और वैसी मैं सको select करता हूँ field map को और यहाँ पर जाके इसे भी कर देता हूँ light yellow तो अब दोनों का ही color change हो गया है तो यह enter होता है और इस तरीके से use कर सकता है map को और field map थर्ड नमबर पर हम बात करते हैं card और multi row card visual तो यहाँ पर लिख लेते हैं card versus multi row card अब देखिए इसका use कैसे गया जाता है जो देखिए card है वो आपका यह वाला option होता है जहाँ पर 123 लिखा है अब मैंने card पर click करा और यह एक visual create हो गया है तो देखिए इसका use हम तब कर मैंने इस पर click करा तो इसने मिरे को बता दिया कि जो आपका total profit है वो 3,63,000 है मैं इसका size थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं और यह देखिए तो यह हमको बता रहा है कि total profit 3,63,000 है अब अगर मैं इस पर कोई और column add करना चाहूं मैं click कर रहा हूं लेकिन यह यहाँ पर कोई भ rate होके आगया है और मैं इसे थोड़ा सा यहां से बड़ा कर देता हूं अब मैं चाहता हूं कि मुझे यहां पर segment wise दिखाई दे क्या total sale तो मैंने segment पर click करा और sale पर click करा तो देखिए हर segment में कितनी sale हुई है वो हमें यहां पर दिखा रहा है मैं इसका थोड़ा सा size change करता हू data labels के दर जाके और यहां पर कर देता हूं 25 देखिए अब मैं focus mode पर click कर रहा हूं तो यहां पर दिखा रहा है कि हर consumer segment पर कितनी sale हुई है बहुत अच्छे से और देखिए यहां पर बार बार जो sale लिखा आ रहा है अगर आप इससे हटाना चाहते हैं तो आप category को off कर pie chart और donut chart का use हम करते हैं जब भी हमें दिखाना हो कि total में से किसी एक particular का कितना area है या उसने कितना काम करा है यानि कि whole proportional में से single proportion क्या है अगर मेरे पास अलग-अलग इंपराय है तो उन्होंने 100% जो हमने sales करी है उसमें उन सब का कितना कितना बाट है तब हम use करते हैं pie chart या donut chart तो देखिए सबसे बहुत पाइल चार्ट पर क्लिक करता हूं और यहां पर मैं चाहता हूं देखना कि मेरी सेल कितनी हुई है स्टेट वाइस तो देखिए मैंने यहां पर सेलेक करा और इसको थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूं मैं इसका size अभी थोड़ा सा आपको दिखा पताने चलेगा कि कौन सा रंग किसका है तो आप क्या कर सकते हैं इस legend में जाके इसका जो position है वो change कर सकते हैं मैं इसको top center कर देता हूं यह देखिए तो यह सबसे उपर आ जाएगा और मैं इसको focus mode पर करना चाहूं फोड़ा सा नीचे करके यह देखिए तो इस तरीके से हम कर स्मूट कर देता हूं अब देखिए यह मैंने select कर रहा है और मैं click कर रहा हूं donut chart पर तो देखिए क्या होता है donut chart में बीच का जो space होता है वो blank हो जाता है तो यह जो होता है वो दिखने में ज्यादा अच्छा लगता है pie chart से तो इन दोनों को हमें use तब करना है जब हम फ्यूनल चार्ट तो मैं यहाँ पर सबसे पहले लिख लेता हूं को जेंट फैनल चार्ट अब इन दोनों का ही जो use होता है वो होता है progress दिखाने के लिए यानि कि अगर मेरा target है कुछ तो मैं उसके कितने नजदीक पहुंच गया हूं या मेरे 10 employee है वो किस-किस तरीके से का साम कर रहे है progress देखने के लिए तो यह हमारा एक गॉच चार्ट मैं इसको select करता हूं और देखिए इसका size थोड़ा सा मैंने बड़ा करा मैंने आप दिखाया है sales तो देखिए यह automatically क्या करता है जितनी भी आपकी sales होगी उसका double कर देगा और यहाँ पर दिखा देगा वह value और half आपको दिखाया है कितना आपने complete कर दिया है हम formatting में चाहते हैं और सबसे पहले इसका size है वह थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं यह हमारे text है और मैं से कर देता हूँ 25 तो यह थोड़ा सा visible हो चुका है अब देखिए यहाँ पर आप टॉप पे आईए और यहाँ गौज access कर गया है तो आपको यहाँ पर आना है अब जो देखिए 0.00K दिख रहा है यह सबसे minimum दिख रहा है लेकिन माल लेज़े कि आपका जो target हो तो यह अलग चीज़ है लेकिन आपको यह भी कहा जाता है कि आप इस से कम sale नहीं कर सकते ओके तो मैं कहता हूँ कि आपकी जो sale हो कम से कम एक लाग तो हो तो हमने स्टार्टिंगी एक लाग से करी यहाँ पर दिखाई दी रहा है 100K उसके बाद maximum कितनी हो सकते है maximum sale हम कर सकते हैं 5 lakh तो देखिए जैसे आपने यहाँ पर 5 lakh दिखा यहाँ भी 5 lakh आ गया अब देखिए 5 lakh हमारा maximum है 1 lakh हमारा minimum है लेकिन target है हमार इस 4 lakh तो करनी ही करनी है तो देखिए 4 lakh मैंने यहाँ पर लिखा है target पर वह यहाँ पर एक lines ने create कर दी कि अभी आप target से इतने पीछे हैं तो इससे हमें पता चल जाता है कि हम target से अभी कितना पीछे चल रहे है अब मैं target पर जाता हूं और target जो है हमारा इसका जो color है वो मैं sale करते रहेंगे यह आगे की और बढ़ता जाएगा और जैसी वो इसको पार कर लेगा तो हम समझ जाएगे कि इसने जो target है वो पूरा कर लिया एक complete और next है हमारा funnel chart होता है हमारा ये वाला देखिए मैं इस पर click करता हूं यहाँ पर हमारा funnel chart बनके आ गया है और मैं इसको थो हमारा progress कितनी हो रही है state wise मैं data level में जाता हूं और इसको थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूं नीचे जाके यह कर देता हूं है 20 और जो आपकी category है यहाँ पर यह देखिए एक category होती है यह इसका भी size हम थोड़ा बढ़ा करते हैं से हमें state visible हो यह अब हमें दिखाई दे रहा है मैं ऐसे कर देता हूं 50 ओके तो देखिए inside वे इसने बता दे कि 26 32 32 इस तरीके से हमारी जो सेल है तो यह जो गौट चार्ट होता है दोनों ही हमें progress दिखाने के लिए होते हैं मैं ऐसे back करता हूं और अब हम बात करते हैं बार चार्ट कि देखिए बार चार्ट में हमारे पा होता है horizontally यानि sleeping line में और जो column chart होता है वो होता हमारी standing line में अब देखिए मैं इस पर click करता हूं और मैं आप दिखाता हूं sales दिखाता हूं मैं product की category wise अब देखिए यह क्या करता है मैं format पे जाता हूं और इसका size बड़ा कर देता हूं data labels में जाके यह कर देता हूं 25 तो किस category में कितनी sales है उस वाइस हमें data देता है लेकिन यह क्या होता है यह rectangulars bar होते हैं और हमारा stack bar chart होता है इसमें हमें horizontally दिखाई देते हैं अब इसी को अगर मैं copy करूं और paste कर दूं तो देखिए इस पर हम मैं click करता हूं change करने के लिए stack column chart पे तो देखिए यह सीधी line में आ आपने excel यूज करा होगा तो आप इसी chart का use करते हैं अकसर लेकिन power bi में इसके साथ साथ और भी chart हम use करते रहते हैं और मैं इसे delete कर देता हूं इसी पर हम देखते हैं अब देखिए next हमारा है clustered bar chart में क्या होता है दिखता तो यह भी rectangular bars के साथ है लेकिन इसमें आपके पास एक जो category होती है उसके अंदर multiple आप category दिखा सकते हैं आप देखिए मैं इसको select करता हूँ सबसे पहले तो यहाँ पर यह office supply technology of furniture है product category wise अब इसके अंदर में reason भी देखना चाहता हूं तो अब क्या होगा देखिए एक office supply के अंदर east west north south यह 4 बार create हो गया है उसके बाद technology के अं हम उसके अंदर दे रहे हैं यह उसको भी दिखाता है तो यह हमारा कौन सा हुआ clustered bar chart और इसके बगल में हम देखेंगे तो यह clustered common chart तो इसमें भी वह इंतर है जो से पहले था कि यह हमें sleeping line में दिखता है और यह हमें standing line में है तो इदिक मैं इस पर click करता हूँ तो यह percent column chart अब देखें मैं stack में click करता हूँ तो देखें इसमें क्या होता है कि यह जो भी हमें bar chart दिखाएगा वो पूरा 100 के proportion में होगा इससे पहले कहा था कि चार अलग लग rectangular bar create हो रहे थे एक category में अब यहाँ पर क्या है कि 100% इसने देख लिया और इसके अंदर divide कर दिया कि east west north और south का कितना sales था अब अगर इन तीनों की आप shape देखेंगे तो यह equal है क्योंकि 100% के अंदर यह देखता है और 100% के अंदर एक particular category के कितना value है कितना proportion है वो उसको divide कर देता है तो यह है 100% stack bar chart और अगर हम next में click करे तो यह column तो यह standing में दिखा देगा बाकी खास कोई difference नहीं है next अगर हम बात करें तो यह है line chart अब देखें मैं line chart पर click करता हूं तो जो data है वो हमें line chart के through दिखाई देगा तो देखें फिलाल में region हटा देता हूं तो देखें यह हमें बता रहा है एक line के माध्यम से कि आपका sales कितना हुआ है next है इसके बाद area chart मैंने जैसी area chart कर रहा तो यह क्या करता है यह line chart के साथ साथ उसके नीचे का area पूरा नीचे तक भी draw कर दिता है अब देखिए अगर आप यह देख रहे है तो यह एक line ही है लेकिन यहां से लिकर नीचे तक जहां से आपका start हो रहा है यह पूरा snake area draw कर दिया है तो यह होता है area chart देखें इसके बा से ताद एक ribbon के थूँ आपके data को दिखा दिया है तो यह होगा आपका ribbon chart और इसके बाद है last में एक tree map के बारे में बात करता हूँ दिखी यह पर जितनी ज्यादा होगी यह area उतना ही लेगा देखे महराष्ट में इसने कितना area फिर करनाटका में थोड़ा सा कम फिर यहां पर गुजरात में बिल्कुल कम लिया है क्योंकि यहां पर इन सब यह comparison है गुजरात सबसे कम पर है ऐसी मद्यपरदेश तो यह state-wide इसी तरीके से देखता है मैं इसको back करता हूँ और इसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ अब देखे। इसके बाद है हैrak हमारे पास slicer here wie morals table smaller place टेबल भी होता है मैं इसको use करता हूँ और देखे यहां पर मैंने इसे थोड़ा सा छोटा कर दिया अब इसके अंदर ? सलाइसर के अंदर मैं जाता हूं यहां पर text size में मैं इसको कर देता हूं 40 ओके तो यह बड़े हो के हमें दिखाई देगे अब देखिए इसके बगल में एक checkbox है जिस भी checkbox में मैं click करूंगा तो उसी जो भी हमारी report के ओपर dashboards होंगे वो change होते रहेंगा अब देखिए मैं करता हूँ office supply पर check ठीक है तो देखिए office supply के अंदर जितना हुआ है यह उससाब से data दिखा रहा है अब मैं select करता हूँ furniture तो furniture के अब मैं करता हूँ technology यानि कि total sale ना दिखा के वो हमें product category जो हमने select करी है उस समय पे उसके साब से data देगा अब इन तीनों को अगर मैं uncheck कर दूँगा तो यह मिरे को total दिखाई देगा तो slicer use होता है कि अगर आप particularly किसी एक specific के लिए देखना चाहते हैं तो slicer के माधियम से द अगर आपको यूज करने होगी तो आप डाउनलोड कर लिजेगा और यह वीडियो आपको अच्छी लेगी तो प्लीज लाइक और मेंट जरूर कीजेगा